नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि अभी कुछ दिन पहले ही रिपोर्ट आई थी कि China ने अपने नया आर्टिलरी सिस्टम और मल्टीपल लॉन्च Rocket System जिसे उसने अभी इंडक्ट किया है, जिसकी रेंज भी अच्छी खासी है, इंडियन बॉर्डर के नज़दीक लगा दिया है और इससे काफ़ी ज़्यादा ड्रिल्स भी की गई हैं। तो ऐसे में दोस्तों, India किस तरह से इसका मुकाबला कर सकता है, इसके लिए बात की गई है लेफ्टिनेंट जनरल पी रविशंकर के साथ में, जो कि पूर्व डायरेक्टर जनरल रह चुके हैं आर्टिलरी के, और उन्होंने इसके ऊपर क्या बताया है आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों रिपोर्ट बताती है कि China ने अभी India के अगेंस्ट डेटरेंट करने के लिए नया वेपन सिस्टम लगाया है और बताया जाता है कि इसकी प्रिसीजन स्ट्राइक कैपेबिलिटी 100 किलोमीटर तक है और इसने 2019 में ही सर्विस में एंट्री की है। और रिपोर्ट के हिसाब से बताया जाता है कि ये मल्टीपल रॉकेट लॉन्च सिस्टम के अंदर 280 किलोमीटर वाला ए आर थ्री भी हो सकता है, P H L zero three M R L जो कि 12 लॉन्च ट्यूब के साथ में आता है और 300 एम एम का रॉकेट इसके अंदर होता है। इसकी रेंज 130 से 160 किलोमीटर होती है, ये भी हो सकता है, या फिर standard A hundred rocket launcher भी हो सकता है जो कि रशियन स्मेर्क के जैसा ही है। और बताया जाता है कि ये उन्होंने अपने एयर बेसिस के ऊपर तैनात किए हैं, स्पेशली दोस्तों अगर कोई हमला होता है तो उससे बचने के लिए। हालांकि अगर इसे खुले एनवायरनमेंट के अंदर लगाया जाए तो इनके ऊपर अटैक करना आसान हो सकता है India की तरफ से। और अब दोस्तों वे किस तरह से टारगेट कर सकते हैं तो आपको बता दें, शिनजियांग रीजन के अंदर जो होतान एयरबेस है वहां से अगर वे 400 किलोमीटर रेंज वाला Rocket System लगाते हैं तो वे डायरेक्टली लेह के अंदर अटैक कर सकते हैं। लेकिन अगर वे 160 किलोमीटर वाला वेरिएंट लगाते हैं तो उन्हें जी दो सौ उन्नीस हाईवे को पास करना पड़ेगा जो कि अक्साई चीन के अंदर आता है, और इससे उनका सिस्टम एक्सपोज हो जाएगा। तो ऐसे में उन्हें आगे बढ़ते हुए छिपकर निकलना होगा। लेकिन अगर वे एंट्री और एग्जिट करते हैं इसी तरह से तो वे डिटेक्ट हो जाएंगे, और साथ ही अगर वे हमला भी करते हैं तो भी उनकी पोजीशन मालूम हो जाएगी। और हमारे पास सर्विलियंस के लिए सबसे बेहतरीन चीज़ें होनी चाहिए, तभी हम इनको अच्छे से देख सकते हैं और इनको डिटेक्ट कर सकते हैं। और दोस्तों हमारा इन्हें क्या रिस्पॉन्स हो सकता है, तो पहली बात हमारे पास लोकली बना 214 एम एम का पिनाका Rocket System है जिसकी रेंज 90 किलोमीटर है, और इसका एक्सटेंडेड रेंज वर्जन भी है जो कि गाइडेड पिनाका Rocket System है, इसकी रेंज 100 किलोमीटर है। और आने वाले कुछ सालों के अंदर हमारे पास रैमजेट प्रोपेल्ड रॉकेट भी होंगे जिनकी रेंज 200 से 250 किलोमीटर होगी। तो इसलिए हमें जी दो सौ उन्नीस जो China का नेशनल हाईवे है वहां पर निगाह रखनी चाहिए, उसके नज़दीक इन्हें Deploy करना चाहिए ताकि China यहां पर नया आ सके। और अगर उसे अपने 400 किलोमीटर की दूरी से यानी कि होतान एयरबेस से अगर इनको हमारे ऊपर अटैक करना पड़ेगा तो दूरी काफ़ी होने की वजह से ज़्यादा नुकसान होने के चांसेस कम है। और दोस्तों अभी हमारे पास 4 पिनाका रेजिमेंट है और 6 जो है उनका अभी ऑर्डर दिया हुआ है। और जब तक चाइनीज थ्रेट हमारे सामने नहीं था तो हमने 22 रेजिमेंट का ऑथोराइजेशन दिया था, और एक रेजिमेंट के अंदर 18 लॉन्चर होते हैं और हर एक लॉन्चर के अंदर 12 रॉकेट फायर करने की क्षमता होती है, लेकिन बाद में हमने इसे 10 रेजिमेंट तक ऑथोराइज कर दिया था। तो ऐसे में हमें अब दोबारा सोचना होगा और इनकी संख्या को बढ़ाना होगा और साथ ही जल्द से जल्द हमें इनकी रेंज को भी बढ़ाना होगा, क्योंकि हमारे पास छोटी दूरी की अगर बात करें तो अच्छा खासा इंफ्रास्ट्रक्चर और अच्छी खासी आर्टिलरी गन भी है, Rocket System भी है, लेकिन लंबी दूरी की अगर बात करें तो हमारे पास इसकी एसेट्स कम है, तो इसीलिए हमें इसी पर ही अब आगे फोकस करना होगा। और साथ ही दोस्तों China के किसी भी तरह के हमले को या फिर इस तरह के थ्रेट को निपटने में हम पूरी तरह से सक्षम हैं और ऐसा हमने पहले भी करके दिखाया है। धन्यवाद, जय हिंद।